आज की कहानी का शीर्षक है मजबूरी। चलिए आइए देखते हैं इसमें कहानी के पात्र क्या हैं और क्या है इनकी मजबूरी। अब मैं घर से निकलकर सड़क पर खड़ी हूँ। थोड़ी देर बाद बस स्टॉप पर पहुँचने लगती हूँ। अचानक मेरा दिमाग ये सोचने लगता है कि अब मैं पहले की तरह घुटन महसूस नहीं करती, जैसे कि पहले किया करती थी। वैसे तो मेरी आदत बस से आने जाने की काफ़ी पुरानी बन चुकी थी। पहले तो ऐसे लगता था कि जितना मैं पढ़कर नहीं थकती, उससे कहीं ज़्यादा बस का इंतज़ार करने में थक जाती हूँ। कभी-कभी तो मैंने एक साथ कई बसें बदली, केवल यह सोचकर कि उतनी ऊब नहीं होगी जितनी कि एक खास बस के लिए घंटों खड़े होकर समय बिताने में। लेकिन क्या करें, इंतज़ार करना भी एक जीवन का अभिन्न अंग है। इसी इंतज़ार को काटने के लिए मैं सोचना शुरू कर देती। मेरे ख्याल से सोचना भी एक कला है, क्योंकि व्यक्ति कुछ भी करने से पहले सोचता ही है। लेकिन मैं कुछ करने के लिए नहीं, बल्कि मात्र इंतज़ार के समय को काटने के लिए सोचती हूँ। अब ये मेरा नियम है, जहाँ अकेलापन या खालीपन मिला, सोचने की प्रक्रिया शुरू। वैसे भी व्यक्ति मजबूरी में कोई ना कोई रास्ता निकाल ही लेता है। वैसे सच कहूँ तो अब मैं खुश हूँ, क्योंकि अब मुझे पहले की तरह कुछ भी नहीं खलता। बहुत सारी बातें जो मुझे कांटे के समान चुभती थी, अब वे बिल्कुल भी नहीं चुभती, क्योंकि अब मेरा सोचने का दृष्टिकोण समय के साथ ही बदल गया। कल ही मेरा मन किसी बात को लेकर खिन्न हो गया था, क्योंकि कई दिनों बाद मेरे एक रिश्तेदार आए थे। वे सबके सब दिखावट की चादर ओढ़े हुए थे। उनकी सोच भी वैसी ही थी। मेरी उनसे कभी ना बनी, जबकि उनका व्यवहार बड़ा मधुर होता, लेकिन उनके मन में मेरी इज्जत और श्रद्धा ना थी, बस मात्र ऊपरी दिखावा। हाँ, उनमें से एक बड़ी चाची ज़रूर कुछ अलग थी। पहले मैं बहुत गुस्सा होती थी, पर अब सोचती हूँ दुनिया में एक चाची नहीं है, ऐसी न जाने कितनी चाचियाँ होंगी जो सामने से कुछ और पीछे से कुछ और। कहाँ तक इनसे उलझती चलूँगी। कभी-कभी तो ये सोचती कि दोष इनका नहीं है, बल्कि ज़माने का दोष है। आजकल हर आदमी परेशान है, वस्तुएं महंगी हैं, इसलिए खर्च भी बढ़ रहा है, आमदनी कम हो गई है। यही सब कारण हैं जो हर इंसान के मन में खींच पैदा करते हैं।
यही सब कारण है लालच, लोभ, वितृष्णा मनुष्य में घर कर गई है। जमाना भी इसका शिकार हो चुका है। इसी जमाने से परिचित होने के लिए तो मैं पढ़ रही हूँ, फिर इसमें खींचने की कौन सी बात है। ये सब सोचकर मैं सचमुच मुस्कुरा उठी थी। इतना सब सोचने के बाद अभी भी मैं वहीं के वहीं बस स्टॉप पर खड़ी थी। इधर उधर आंख उठाकर देखा तो सड़क पर लोग अपनी दिनचर्या के अनुसार आ जा रहे थे, कुछ पैदल, कुछ साइकिलों पर, कुछ स्कूटरों पर, तो कुछ कारों में। और सड़क के किनारे लगे पेड़ एक पंक्ति में खड़े इन सब का आना जाना देख रहे हैं। पेड़ों के पीछे मकान थे, कुछ नए, कुछ पुराने, कुछ शान से अकड़े हुए और कुछ पुराने छोटे छोटे मकान शर्माते झेपते से। उनसे एक सच्ची सहानुभूति जताने की इच्छा हुई, लेकिन मेरे पास समय नहीं था। कॉलेज को देर जो हो रही थी। बस यही सब दुनिया है, हर जगह ऐसा ही होगा। उनका स्वरूप या मात्रा में भले ही अंतर होगा, लेकिन मनुष्य हर जगह मनुष्य ही है। इन्हीं सबको पहचानने और समझने के लिए हम सब बाहर निकलते हैं और पढ़ते हैं। इंतज़ार करते करते मन करता है कि यहीं कहीं बैठ जाऊं, लेकिन बैठ नहीं सकती क्योंकि हम सब सभ्य हैं और वहीं एक और कुछ व्यक्ति खड़े हैं और कुछ श्रमिक बंधुआ मजदूर पास ही बेखबर बैठे बीड़ी फूंक रहे हैं। ये सब बैठे हैं और हम खड़े, क्योंकि हम सभ्य हैं और वे असभ्य। ये भी एक मजबूरी है कि मेरा पैर सुन्न होता जा रहा है और सभ्यता ने हमें पंगु बना रखा है। केवल यही सोचकर मजबूरन खड़ी हूँ कि अभी काफ़ी लोग इंतज़ार में खड़े पंगु हो रहे हैं। अब तक मेरी बस आ चुकी थी और मैं बस में सवार हो चुकी थी। बस के हालात से तो आजकल दुनिया वाकिफ़ है कि किस तरह बोरी के सामान ठूंस ठूंस कर भरते हैं सवारियों को। मुझे भी एक तरफ खड़े होने की जगह मिल गई थी। इतनी ज़्यादा भीड़ कि उमस होने के कारण मेरे सोचने का सिलसिला भी टूट चुका था। पर एक बात तो है कि इतनी परेशानी होने के बाद भी अगर कहीं एकता दिखाई देती है तो वह बस में ही दिखाई देती है। वही पुरानी धक्का मुक्की, मानो हम सब की यही नियति है। शायद आजकल लोग जीवन में भी इसी तरह धक्के खा रहे हैं। अब फिर वही पुराना सोचने का सिलसिला मिलाने की कोशिश करने लगती हूँ। मैं सोचती हूँ कि आज हम बिल्कुल भी ईमानदार नहीं रह गए हैं, अपने प्रति भी नहीं, जैसे कि मुझे घर जाने के प्रति ईमानदारी नहीं रह गई है, वरना अब तक तो दूसरी बस से ही आधा रास्ता तो तय कर चुकी होती।
छोटी सुविधाएँ पता नहीं क्यों खलती हैं, क्योंकि सारी भीड़ भी उन्हीं में होती है और भीड़ से लगाव और परिचित भी होना चाहिए और इसके लिए उन सब के प्रति सहानुभूति रखनी चाहिए, क्योंकि इसी भीड़ से मिलकर बना है गांव, कस्बा, कस्बे से शहर, शहरों से राज्य और इन सब का संगम है हमारा ये देश। बस अभी तक चल रही है। बस में एक जगह लिखा है कि कृपया यात्री बिना टिकट यात्रा ना करें, लेकिन किसी ने इसमें से ना शब्द को हटा दिया है। अब लिखा है कि कृपया यात्री बिना टिकट यात्रा करें। मतलब यह है कि आजकल लोग सारे नियम और कानून अपनी सुविधा के अनुसार स्वयं ही परिवर्तित कर देते हैं। कोई नियम किसी पर बोझ नहीं है। सभी हंसी खुशी बेईमानी के साथ जीवन रूपी गाड़ी में सफ़र कर रहे हैं। अभी और सोचना चाहती हूँ, लेकिन मेरी बस मेरी मंजिल तक मुझे पहुँचा चुकी थी, इसलिए भीड़ और देश की एकता से जल्दी जल्दी अलग होने लगती हूँ, क्योंकि अब तक भीड़ से बहुत घुटन होने लगी थी। बस से नीचे उतरने की जल्दी है, क्योंकि आजकल सभी भीड़ व एकता से अलग और एकाकी होना चाहते हैं। ठीक वैसे ही मैं भी अपने घर की ओर शिथिल कदमों से चलने लगती हूँ, जैसे घर पहुँचने में कोई आकर्षण ना हो। फिर वही घुटन होने लगती है एकाकीपन की। क्या करें, ज़िंदगी भी मजबूर है इन सब मजबूरियों के लिए। घर तक पहुँचने पर सोचने का सिलसिला वहीं का वहीं टूट जाता है, शायद कल के सिलसिले से फिर से जुड़ने के लिए। मैं सोचती हूँ बस यही है मेरी मजबूरी, हम सब की मजबूरी। आई होप आप सबको ये कहानी बहुत पसंद आई होगी। Thank you and this is my self written story.